Hello everyone, welcome to BYJU'S government exam prep. The Hindu समाचार पत्र की विश्लेषण की इस सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम 14 मार्च 2021 के द हिंदू समाचार पत्र का यहाँ पर विश्लेषण करेंगे और ये देखेंगे कि आज के समाचार पत्र में ऐसे कौन-कौन से समाचार आए हैं जो कि आपकी यूपीएससी की परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं और साथ ही हम उनसे संबंधित कुछ मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न भी देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आज हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न जो आपको कल दिए गए थे उनके उत्तर देखेंगे। जैसे कि हमने एक नया इनिशिएटिव चालू किया है जिसमें आपको खुद को आंसर ढूंढने की कोशिश करनी होती है और हम नेक्स्ट डे आंसर बताते हैं। तो कल जो प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित प्रीलिम्स एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए थे उनका आंसर हम आज डिस्कस करेंगे। इसके अलावा पेयजल की गुणवत्ता पता करने के संबंध में केंद्र सरकार के द्वारा एक नया फ्रेमवर्क लाया गया है, इसके बारे में भी हम आज डिस्कस करेंगे। साथ ही हांगकांग की चुनावी प्रणाली में परिवर्तन के संबंध में एक एडिटोरियल प्रकाशित हुआ है जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो हांगकांग जो कि एक स्वायत्त क्षेत्र है उसके संबंध में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा व्यवस्थित रूप से व्यापक टीकाकरण कवरेज करने के संबंध में हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा हम केयर्न कर विवाद जो है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो हम 24 दिसंबर को भी पहले हमारी जो फेलो फैकल्टी है उनने डिस्कस किया है, उसके बारे में हम थोड़ा ब्रीफ में यहाँ पर देखेंगे। इसके अलावा मार्शल ब्लूबेरी क्या है ये देखेंगे हम। साथ ही खेल में जो डोपिंग की जाती है, डोपिंग इन स्पोर्ट्स जो होती है, जो कि नैतिकता से संबंधित एक प्रश्न है, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। इससे संबंधित जो न्यूज़ है वो प्रकाशित हुई है आज के समाचार पत्र में। अंत में हम प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित कुछ प्रश्न देखेंगे और इसके अलावा हम मुख्य परीक्षा से संबंधित कुछ प्रश्न भी आज यहाँ पर हम देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जिसका हम आंसर देखेंगे वो है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है राज्य निर्वाचन आयुक्त को राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा है राज्य निर्वाचन आयुक्त एक अतिरिक्त संवैधानिक प्राधिकरण है जो कि राज्य में ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों और विधान परिषदों के चुनाव का उपयोग करता है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, सही उत्तर हो जाएगा एक, केवल एक। सेकंड क्वेश्चन है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। पहला स्टेटमेंट है मुख्य सूचना आयुक्त अर्थात चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एवं सूचना आयुक्त अर्थात इंफॉर्मेशन कमिश्नर केंद्र और राज्य स्तर पर जो है वो पांच साल के कार्यकाल के लिए पद धारण करेंगे। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट है कि राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्तों का वेतन चुनाव आयुक्तों और राज्य सरकार के मुख्य सचिव के वेतन के बराबर होता है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है, आंसर होगा डी, कोई नहीं। थर्ड क्वेश्चन है त्वरित सुधारात्मक कार्यवाही के बारे में, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के बारे में। तो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है कि कमजोर वित्तीय मैट्रिक्स वाले बैंकों को आरबीआई द्वारा कड़ी निगरानी में रखा जाता है। तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा है, यदि कोई बैंक संकट की ओर बढ़ रहा है तो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन का उद्देश्य नियामक के साथ साथ निवेशकों और जमाकर्ताओं को सचेत करने में सहायता करना है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। तीसरा है कि प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन ढांचा जो है वो एक नियामक को विशिष्ट प्रतिबंध लगाने की अनुमति देता है, जैसे लाभांश का भुगतान रोकना या नई बैंक शाखाएँ स्थापित करने पर प्रतिबंध लगाना। तो तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, सही उत्तर हो जाएगा डी। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला, भारत विश्व में सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा सीमेंट उद्योगों को अत्यधिक प्रदूषणकारी उद्योगों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो दूसरा जो स्टेटमेंट है वो सही है, आंसर हो जाएगा बी, केवल दो। इसके बाद में अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रही फोर्टलेजा घोषणा किसके मामलों से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर होगा बी, ब्रिक्स। फोर्टलेजा घोषणा जो है वो ब्रिक्स के मामलों से संबंधित है। और अब हम चलते हैं न्यूज़ डिस्कशन की तरफ। तो आज का हमारी जो पहली न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे वो पेज नंबर नौ पर प्रकाशित हुई है, framework for testing water launch. ये जीएस पेपर टू के पॉलिटी और गवर्नेंस विषय के संबंध में महत्वपूर्ण है। तो ये जो न्यूज़ है यहाँ पर ये बताया गया है कि अब पानी की जो गुणवत्ता है उसकी जांच करना आसान होगा। केंद्र सरकार ने क्या किया है कि केंद्र सरकार का जो राष्ट्रीय जल जीवन मिशन है उसने इसके संबंध में एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है, ताकि जो पानी होता है, जो वाटर होता है, उसकी जो क्वालिटी होती है, उसकी जो गुणवत्ता होती है, उसकी जांच की जा सके। तो इसके लिए सरकार के द्वारा क्या किया जा रहा है, केंद्र सरकार इसके लिए कोविड नाइन्टीन का जो टेस्टिंग और मॉनिटरिंग के लिए तकनीकी क्षमता तैयार की गई थी उसका लाभ उठाएगी। तो कोविड नाइन्टीन के संबंध में आपको पता है, कोविड नाइन्टीन के लिए जैसे कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग के लिए किट्स तैयार किए गए थे और इसी के संबंध में इसमें तकनीकी क्षमता जो है उसका विकास किया गया था। तो अब इसी तरीके से ये जो टेस्टिंग किट पहले कोविड नाइन्टीन के लिए बनाए गए थे, तो इससे कुछ अलग टेस्टिंग किट जो है वो वाटर की क्वालिटी, जो पानी की गुणवत्ता है, उसकी जांच करने के लिए बनाए गए हैं। और इसमें यहाँ पर यह बताया गया है कि ये जो पूरा जांच का कार्य किया जाएगा, टेस्टिंग और मॉनिटरिंग का कार्य किया जाएगा, इसके लिए जो आईसीएमआर है अर्थात Indian Council for Medical Research जो है उसके साथ में पार्टनरशिप की गई है। तो आपको ध्यान रखना है कि इसके लिए आईसीएमआर के साथ में पार्टनरशिप की गई है। तो इसके तहत क्या होगा कि यूजर्स जो है उनको अपने पेयजल की जो क्वालिटी है, जो अपने पेयजल की गुणवत्ता है, उसका पता लगाना संभव हो जाएगा। और यहाँ पर इसके लिए ये बोला गया है कि पेयजल की गुणवत्ता का पता लगाने के लिए हमारे देश में लगभग दो हज़ार जो लैब्स हैं उसके नेटवर्क की मदद ली जाएगी। तो हमारे देश में अभी दो हज़ार तैंतीस जो जल परीक्षण के लिए प्रयोगशालाएं हैं वो है, लेकिन ये जो दो हज़ार तैंतीस जल परीक्षण की प्रयोगशाला हमारे देश में है, इसमें से केवल छियासठ प्रयोगशालाएं ऐसी है जो कि एन ए बी एल अर्थात राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड उसके द्वारा इन्हें प्रमाणित किया गया है। तो ये एक चुनौती है कि ये जो पूरी प्रयोगशाला हमारे देश में है इसमें से केवल छियासठ प्रयोगशाला ऐसी है जिन्हें परीक्षण और अंशांकन के लिए प्रमाणित किया गया है।
इसके अलावा यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जो आईसीएमआर है, Indian Council for Medical Research है, उसकी तकनीक जो है उसका फायदा मिलेगा यहाँ पर पानी की गुणवत्ता जो है उसकी जांच करने के लिए। यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जल गुणवत्ता सूचना प्रबंधन प्रणाली जो होगी वो ये सुनिश्चित करेगी कि किसी भी प्रतिकूल रिपोर्ट को ऑटोमेटिकली राज्य और केंद्रीय स्तर के अधिकारियों के पास में भेजा जाए। मतलब जब रिपोर्ट जाती है पानी की तो उसमें से कोई भी रिपोर्ट अगर ऐसी है जो कि प्रतिकूल है, पानी की गुणवत्ता सही नहीं है, तो वो ऑटोमेटिकली राज्य और केंद्र स्तर के जो अधिकारी हैं उन तक पहुंच जाए। इससे क्या होगा कि पीने के पानी की जो आपूर्ति है उसका जो स्रोत है उस पर सुधारात्मक कार्यवाही की जा सकेगी। मतलब जिस स्रोत से वो पानी आया है उसके सुधार के लिए कार्य किया जा सकेगा। ये जो सिस्टम है ये कोविड नाइन्टीन टेस्ट मॉनिटरिंग के लिए आईसीएमआर का जो मजबूत ऑनलाइन पोर्टल है उसके काम करने का जो तरीका है उसी पर ये सिस्टम भी कार्य करेगा। अब इसके संबंध में यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि इससे क्या होगा कि महिलाओं को सशक्त बनाने के साथ में ही महिलाओं के लिए रोजगार भी पैदा होगा। ये कैसे होगा? तो हमारे देश के जो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री है उनके द्वारा ये बोला गया है कि हर घर जल जो योजना है वो केवल एक बुनियादी ढांचा कार्यक्रम नहीं है, बल्कि उनने ये बोला है कि ये जो कार्यक्रम है ये फ्रंटलाइन श्रमिकों जो होते हैं उनकी क्षमता का निर्माण करेगा और साथ ही ये जो महिलाएं होती है उनको सशक्त बनाने का कार्य करेगा और गांव में रोजगार पैदा करने की दिशा में एक लंबा रास्ता तय करेगा। यहाँ पर ये बोला गया है कि ग्राम के स्तर पर पीने के पानी का जो प्रारंभिक परीक्षण है उसके लिए महिला श्रमिकों के द्वारा जो फील्ड किट है उसका उपयोग करने के लिए उन्हें प्रशिक्षित किया जाएगा। तो ये जो पानी का टेस्ट किया जाएगा इसके लिए क्या किया जाएगा कि इसके लिए एक फील्ड टेस्ट किट होगा और इस फील्ड टेस्ट किट का उपयोग करने के लिए महिलाएं जो हैं उन्हें प्रशिक्षित किया जाएगा और देश के प्रत्येक गांव में ये जो फील्ड टेस्ट किट है इसके परीक्षण के लिए महिलाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर यह बोला गया है कि जरूरत पड़ने पर ये जो सैंपल है इसे लैब में भेजा जाएगा। अगर आवश्यकता हुई तो सैंपल को कंफर्मेशन टेस्ट के लिए निकटतम लैब में भेजा जाएगा और एक अनुमान में ये बताया गया है कि ये जो टेस्ट होगा इसमें आर्सेनिक और फ्लोराइड की जो सामग्री है उस सहित 12 चिन्हित किए गए जो पैरामीटर्स हैं उसके लिए लगभग डेढ़ सौ से छह सौ रुपए तक का खर्च आएगा। और इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया है कि ये जो पूरी लागत है इसे ग्राम जल और स्वास्थ्य समिति के द्वारा वहन किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही अगर हम बजट के संबंध में बात करें तो साल 2021 का जो बजट आया है केंद्र सरकार जो है उनके द्वारा जल जीवन जो मिशन था उसके लिए 1000 करोड़ रुपए जो है वो बजट में आवंटित किए गए हैं और इस 1000 करोड़ में से लगभग 2% जो है वो पेयजल की आपूर्ति की गुणवत्ता जांच के लिए रखा गया है, जिसका उपयोग करके अब ये जो जांच के संबंध में फ्रेमवर्क है ये बनाया गया है। तो इस संबंध में यहाँ पर ये बोला गया है कि जो जल जीवन मिशन है उसके तहत साल 2024 तक देश का जो हर गांव है वहां के घरों में नल के जरिए जल उपलब्ध कराने की योजना है और उनकी गुणवत्ता के लिए इस प्रकार से जो फ्रेमवर्क है वो सरकार के द्वारा लाया गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। इसके बाद में हमारी जो अगली न्यूज़ है ये पेज नंबर 10 पर प्रकाशित हुई है और इसी से संबंधित एक एडिटोरियल है जो कि पेज नंबर 12 पर प्रकाशित हुआ है। ये जीएस पेपर टू के आईआर अर्थात अंतर्राष्ट्रीय संबंध विषय के लिए महत्वपूर्ण है। तो जो न्यूज़ प्रकाशित हुई है वो है China defying Hong Kong joint treaty UK और इसी के संबंध में एडिटोरियल आया है the electoral overhaul in Hong Kong. तो ये जो एडिटोरियल है इसमें ये बताया गया है कि चीन के द्वारा हांगकांग के लिए एक नया चुनाव कानून लाया गया है। तो इस नए चुनाव कानून का क्या मतलब है और ये जो नया चुनाव कानून है ये हांगकांग का जो क्षेत्र है उसकी स्वायत्तता को कैसे प्रभावित करेगा। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि जो चीन की नेशनल पीपल कांग्रेस है एनपीसी, उनके द्वारा 11 मार्च को एक औपचारिक विधायिका जो है उसे मंजूरी दी गई है। ये जो औपचारिक विधायिका को चीन के द्वारा मंजूरी दी गई, उस विधायिका को चीन ने हांगकांग की चुनावी प्रणाली में सुधार का निर्णय कहा है। तो चीन के द्वारा ये बोला जा रहा है कि ये जो विधायिका है ये हांगकांग की चुनावी प्रणाली में सुधार के लिए है, लेकिन वहीं पे हांगकांग में विपक्षी दल है जो कि लोकतंत्र का समर्थन करता है, उनका ये बोलना है कि ये जो हांगकांग की स्वायत्तता है उसे प्रभावित करेगा। तो हांगकांग जो कि 1997 में चीन में आया था, तो उसके बाद से 1997 के बाद से ये एक देश दो सिस्टम का जो मॉडल है उसके तहत कार्य कर रहा है। लेकिन ये जो नई चुनाव प्रणाली लाई गई है इसके संबंध में ये बोला जा रहा है कि ये हांगकांग में व्यापक परिवर्तन का मार्ग प्रशस्त करेगा। तो इसके बारे में अगर हम डिटेल में चर्चा करें तो एनपीसी की जो स्टैंडिंग कमेटी है, नेशनल पीपल्स कांग्रेस जो है चीन की, उसकी जो स्टैंडिंग कमेटी के उपाध्यक्ष हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये जो परिवर्तन लाए गए हैं इनको जो स्पष्ट खामी और कमियाँ हैं हांगकांग में उसे दूर करने के लिए पारित किया गया है। तो जो चीन है उनका ये बोलना है कि जो हांगकांग में चीनी विरोधी या फिर अस्थिर तत्व हैं उन्हें नियंत्रित करने के लिए ये परिवर्तन लाया गया है, जिससे 2019 में लोकतंत्र का समर्थन करने वालों ने जिस प्रकार से विरोध किया था और जिससे पूरा शहर जो है काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुआ था, उस तरीके की घटनाएँ न हो, ऐसा चीन का बोलना है। लेकिन वहीं पर हांगकांग के जो लोकतंत्र के समर्थक हैं विपक्षी समूह, उनके द्वारा इस बदलाव के संबंध में ये कहा है कि ये जो बदलाव है ये इस प्रकार का कदम है जो कि 1997 में जो हैंडओवर किया गया था हांगकांग को चीन को, उस हैंडओवर की जो शर्तें थी, उस हैंडओवर की शर्तों में जो हांगकांग को स्वतंत्रता की गारंटी दी गई थी उस गारंटी को खत्म करता है और इसके साथ ही जो हांगकांग को विरोध का प्रदर्शन करने की स्थिति प्राप्त है, विरोध प्रदर्शन की संभावनाएँ हैं, उसे खत्म करता है और हांगकांग की जो फ्रीडम है उसे मिटाता है। तो अगर हम यहाँ पर देखें कि ये जो नया एनपीसी संशोधन लाया गया है ये हांगकांग की जो राजनीतिक प्रणाली है उसे कैसे बदलता है, अगर हम इस संशोधन के बारे में देखें तो एनपीसी संशोधन जो है वो अनिवार्य रूप से बीजिंग के द्वारा जो नियुक्त राजनीतिज्ञ हैं उनको हांगकांग की राजनीति चलाने के लिए अधिक शक्ति प्रदान करता है। तो हुआ क्या है कि अभी वर्तमान में क्या था कि हांगकांग की जो विधान परिषद है उसमें 70 सदस्य थे और उस 70 में से 35 सदस्य जो थे वो सीधे भौगोलिक निर्वाचन क्षेत्रों के माध्यम से चुने जाते हैं, जबकि 35 सदस्य जो हैं उन्हें कार्यात्मक निर्वाचन क्षेत्रों से नामित किया जाता है, अर्थात जो विशेष रुचि वाले समूह होते हैं उनकी श्रृंखला का वो एक उल्लेख करते हैं। लेकिन अब क्या हो गया है कि अब विधान परिषद का जो आकार है वो 90 तक विस्तारित कर दिया गया है। तो ये जो सदस्यों की संख्या है इसे 70 से 90 किया गया है, तो इसमें 20 सदस्य और जोड़े गए हैं। ये पहले जो 35 नॉमिनेटेड मेंबर होते थे, नामांकित सदस्य होते थे, उसमें अब 20 नॉमिनेटेड मेंबर जो है, नामांकित सदस्य जो है वो और जोड़े जाएंगे। तो ये जो सीधे चुने गए प्रतिनिधि हैं इनकी जो हिस्सेदारी है उनको कम करेंगे। पहले क्या था कि सीधे चुने गए जो प्रतिनिधि हैं और जो नॉमिनेटेड मेंबर हैं वो सेम होते थे, लेकिन अब जो सीधे चुने हुए प्रतिनिधि हैं उनकी हिस्सेदारी कम हो जाएगी। इसके अलावा ये जो संशोधन है ये 1500 नामांकित सदस्यों की जो नव विस्तारित चुनाव समिति है उस पर अधिक से अधिक शक्ति प्रदान करता है। तो यहाँ पर बोला गया है कि एक नव विस्तारित चुनाव समिति है जिसमें 1500 नामांकित सदस्य हैं। पहले इस समिति में 1200 सदस्य होते थे, लेकिन 300 सदस्य इसमें बढ़ा दिए गए हैं। ये जो 300 नए सदस्य हैं उसमें एनपीसी के लिए हांगकांग के जो प्रतिनिधि हैं और चीनी पीपल्स पॉलिटिकल कंसल्टेटिव कॉन्फ्रेंस जो है वो शामिल होगी, जिन्हें बीजिंग के द्वारा चुना जाता है। तो ये जो 300 नए सदस्य हैं वो ऐसे होंगे जिन्हें बीजिंग के द्वारा चुना जाएगा। और ये जो समिति है ये पूर्व में हांगकांग के मुख्य कार्यकारी को चुनने के लिए जिम्मेदार रही है और ये अतिरिक्त विधान परिषद सदस्य को भी चुनेगी। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो सबसे ज्यादा विवादास्पद परिवर्तन है वो है उम्मीदवार योग्यता समीक्षा समिति की स्थापना। तो क्या किया गया है कि एक उम्मीदवार योग्यता समीक्षा समिति की स्थापना की गई है और इसके संबंध में ये कहा गया है कि ये जो चुनाव समिति के सदस्य होते हैं, मुख्य कार्यकारी और विधान परिषद के उम्मीदवार होते हैं, उनकी योग्यता की समीक्षा और पुष्टि करने के लिए जिम्मेदार है। मतलब जो भी सदस्य होंगे, मुख्य कार्यकारी होंगे या फिर विधान परिषद के उम्मीदवार होंगे, उनकी योग्यता की पुष्टि करेगी ये समिति। और ये समिति जो है वो किसी भी उम्मीदवार को नियुक्त कर सकती है और उन्हें अयोग्य घोषित कर सकती है यदि वह देशभक्त नहीं है। ये बोला गया है कि अगर कोई व्यक्ति देशभक्त नहीं है तो उसे अयोग्य घोषित किया जा सकता है इस समिति के द्वारा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये बोला गया है कि 1997 में जो हैंडओवर किया गया था हांगकांग का चाइना को, उसमें बोला गया था कि जो हांगकांग का प्रशासन है वो हांगकांग के लोगों के द्वारा संभाला जाएगा। लेकिन इस प्रकार से ये जो देशभक्त शब्द यहाँ पर जोड़ा गया है, इससे चीन ये दर्शा रहा है कि हांगकांग का प्रशासन हांगकांग के लोगों द्वारा संभाला जाएगा, लेकिन देशभक्तों की उपस्थिति में। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर देखें कि ये जो पूरा परिवर्तन चीन के द्वारा किया गया है, ये एक देश और दो प्रणाली जो है, वन कंट्री टू सिस्टम का जो मॉडल है उसे कैसे प्रभावित करेगा। तो जो मूल कानून है उसके तहत संविधान जो है, जिसमें 1997 से हांगकांग को नियंत्रित किया है, उसमें ये बताया है कि स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन जो है हांगकांग का, वो चीन का एक हिस्सा है, लेकिन विदेशी नीति और रक्षा जो है इन दो क्षेत्रों को छोड़कर जो हांगकांग है उसके पास में स्वायत्तता का एक उच्च स्तर प्राप्त है और साथ ही कार्यकारी, विधायी और स्वतंत्र न्यायिक शक्ति जो है वो हांगकांग को प्राप्त है। इसके साथ ही संविधान ये भी कहता है कि हांगकांग में 50 वर्षों के लिए समाजवादी प्रणाली और नीतियों का अभ्यास नहीं किया जाएगा। लेकिन अभी ये जो संशोधन किया जा रहा है चीन के द्वारा, इसके संबंध में ये बोला जा रहा है कि चीन के द्वारा ये एक दूसरा बड़ा हालिया विधायी बदलाव है जो कि किया जा रहा है। इससे पहले क्या किया गया था, तो 2020 में 2019 के जो विरोध प्रदर्शन है उसकी प्रतिक्रिया के रूप में चीन ने एक नया राष्ट्रीय सुरक्षा कानून पारित किया था जो कि तोड़फोड़ के लिए जो दंड है उसे सूचीबद्ध करता है। और उसके बाद में क्या हुआ कि इस साल की शुरुआत में लोकतंत्र का समर्थन करने वाले जो दल हैं उनके बीच में एक अनौपचारिक प्राथमिक चुनाव के आयोजन के बाद में एक नए कानून के तहत 47 लोकतंत्र समर्थक जो नेता हैं उनको गिरफ्तार किया गया। तो इस प्रकार से हमने देखा कि ये हांगकांग की जो व्यवस्था है उसे प्रभावित कर रहा है। तो यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि हांगकांग में जो लोकतंत्र का समर्थन करने वाली पार्टियां हैं वो दो प्रणालियों का जो फॉर्मूला है उसके बारे में चिंतित है। मतलब वन नेशन टू सिस्टम में जो है तो दो प्रणालियों का जो फॉर्मूला है उसके लिए चिंतित है लोकतंत्र का समर्थन करने वाली पार्टियां, लेकिन वहीं पे जो चीन है वो एक देश को महत्व देने पर जोर दे रहा है। तो इसके संबंध में अगर हम बात करें कि आगे क्या हो सकता है, तो राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जो चीन के द्वारा लाया गया और अभी हम जो देख रहे हैं कि नए चुनावी परिवर्तन किए गए, तो इससे हांगकांग में जो लोकतंत्र का समर्थन करने वाला विपक्ष है उसके लिए बहुत कम जगह रह पाएगी विरोध करने के लिए। और अगर हम देखें कि हांगकांग में अगर विपक्ष के द्वारा विरोध नहीं किया जा सकता है तो हांगकांग जो है बहुत ही अलग होगा, जो कि पिछले 24 सालों में जो हांगकांग अब बना है उससे काफ़ी अलग होगा। अभी का जो हांगकांग है वहाँ पर वो जो शहर है वो विशेष रूप से अपनी जो स्वतंत्र न्यायिक प्रणाली है उसके कारण विदेशी कंपनियों के लिए एक मुख्य प्रवेश द्वार बन गया है। और अभी भी अगर हम हांगकांग के बारे में बात करें तो हांगकांग निवेश के लिए एक मुख्य प्रवेश द्वार बना हुआ है, लेकिन इस तरीके के अगर वहाँ पर परिवर्तन आते हैं तो वहाँ की जो अर्थव्यवस्था है वो काफ़ी प्रभावित हो सकती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो अगला एक एडिटोरियल है, पेज नंबर 11 पर प्रकाशित हुआ है और ये जीएस पेपर 2 के संबंध में महत्वपूर्ण है। Covid nineteen vaccine roll out course correction in the face of resurgence. तो यहाँ पर यह बताया गया है कि कोविड वैक्सीन का जो टीकाकरण किया जा रहा है उसके संबंध में जो स्वास्थ्य प्रबंधन है और जो प्रशासन है उसके स्वतंत्र लक्ष्य होने चाहिए। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि जैसा अभी हम देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन के जो मामले हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो रही है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि जनता के द्वारा जो नॉर्मल लॉज हैं, जो रूल्स हैं, उन्हें का पालन नहीं किया जा रहा है। लोग मास्क नहीं लगा रहे हैं, जो हैंड हाइजीन है, हाथ धोना है, उसका फॉलो नहीं कर रहे हैं, फिजिकल डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग के जो नियम हैं उनका पालन नहीं कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा भीड़-भाड़ जो है वो देखी जा रही है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि कोविड नाइन्टीन के जो केस हैं उनमें वृद्धि हो रही है। इसके अलावा जो नियामक एजेंसी थी उनने क्या किया था कि 3 जनवरी को दो कोविड नाइन्टीन टीकों के आपातकालीन उपयोग को अधिकृत कर दिया था। इसके बारे में हमने पहले भी पढ़ा था कि कोविड नाइन्टीन के जो दो टीके हैं उनके इमरजेंसी यूज़ को मंजूरी दे दी गई थी और इसके बाद में 16 जनवरी को ये जो दोनों टीके हैं इनको स्वास्थ्य सेवा के जो पेशेवर हैं उनके लिए उपलब्ध कराया गया। प्राथमिकता जो है वो स्वास्थ्य सेवा के पेशेवरों को दी गई टीके के लिए और उसके बाद में आवश्यक सेवाओं में ये जो टीकाकरण का कार्यक्रम है इसे चालू किया गया और सरकार जो है वो चरणबद्ध तरीके से ये जो टीकाकरण का कवरेज है इसका विस्तार कर रही है। लेकिन ये जो एडिटोरियल है यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि अभी हम देख रहे हैं कि छह राज्य ऐसे हैं जहां पर जो मामले हैं उसमें पुनरुद्धार की स्थिति देखी गई। ये देखा गया कि ये जो कोविड नाइन्टीन के मामले हैं उसमें एकदम से बहुत ज़्यादा वृद्धि हो गई। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि इस तरीके से जो मामलों में वृद्धि हो रही है उसके चलते कि रणनीति में बदलाव करने की ज़रूरत है और इस संबंध में हमें ध्यान देना चाहिए। और इसके लिए इस एडिटोरियल में ये बोला गया है कि जो स्वास्थ्य प्रबंधन है और जो प्रशासन है उसके स्वतंत्र लक्ष्य होने चाहिए। तो अगर यहाँ पर सही लक्ष्य के बारे में बात की जाए कि जो स्वास्थ्य प्रबंधन है या फिर जो प्रशासन है उनके अलग-अलग स्वतंत्र लक्ष्य किस प्रकार के होने चाहिए, तो यहाँ पर ये बोला गया है कि व्यापक टीकाकरण कवरेज करने के लिए जो लक्ष्य बनाना है वो प्रशासन की गतिविधि है। और इसके अलावा जो स्वास्थ्य प्रबंधन है उसके दो हिस्से होते हैं। अगर हम स्वास्थ्य प्रबंधन के बारे में बात करें तो जो स्वास्थ्य प्रबंधन है उसके दो अलग हिस्से होंगे और स्वास्थ्य प्रबंधन का जो दृष्टिकोण है उसका अलग हिस्सा होगा। स्वास्थ्य प्रबंधन के दो हिस्से कौन से हैं? एक तो सार्वजनिक स्वास्थ्य मतलब पब्लिक हेल्थ और दूसरा है स्वास्थ्य सेवा। जो पब्लिक हेल्थ है उसका लक्ष्य होगा एक स्वास्थ्य सेवा लक्ष्य और इसके अलावा जो स्वास्थ्य सेवा है उसका लक्ष्य होगा एक सार्वजनिक स्वास्थ्य लक्ष्य। इनके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे कि ये क्या है। तो अगर हम बात करें स्वास्थ्य सेवा की तो जो स्वास्थ्य सेवा है उसका लक्ष्य है प्रतिकूल रोग परिणामों को कम करना, मतलब स्वास्थ्य सेवा देना। स्वास्थ्य सेवा के लिए क्या किया जाएगा? स्वास्थ्य सेवा देने का मतलब है कि उसके लिए एक हायरार्की होनी चाहिए कि जो स्वास्थ्य सेवा है वो किस प्रकार से दी जाएगी। जैसे सबसे पहले मृत्यु को रोकने के लिए प्रयास किया जाए, उसके बाद में जो गंभीर बीमारी होती है जिसके लिए गहन देखभाल की आवश्यकता होती है उसे हल करने का प्रयास किया जाए। इसके बाद में जो सिम्टोमेटिक डिजीज होते हैं जिनके रोग सूचक रोग होते हैं जो उन पर ध्यान दिया जाए। तो इस प्रकार से यहाँ पर यह बोला गया है कि एक हायरार्की को देखते हुए स्वास्थ्य सेवा जो है वो दी जानी चाहिए। तो इसके आधार पर यहाँ पर यह बोला गया है कि यहाँ पर जो वैक्सीन कवरेज है वो ज़रूरत आधारित होना चाहिए। ज़रूरत आधारित वैक्सीन कवरेज जो है उसको इन परिणामों की भेदता के आधार पर शुरू किया जाना चाहिए। ज़रूरत आधारित जो वैक्सीन कवरेज है वो किस प्रकार से दिया जाना चाहिए कि वैक्सीन जो है वो सबसे पहले दी जानी चाहिए पैंसठ साल से अधिक उम्र के जो लोग हैं उनको।
उसके बाद में पैंसठ साल से कम उम्र के जो लोग हैं उसमें सह रुग्णता के साथ में उन्हें दिया जाना चाहिए कि उनमें कौन कौन से डिजीज़ हैं जिसके कारण वो ज़्यादा संक्रमित हो सकते हैं कोविड नाइन्टीन को लेकर। तो जैसे मोटापा, उच्च रक्तचाप, क्रॉनिक हार्ट, फेफड़े, किडनी, लीवर की जो बीमारियाँ हैं या फिर दुर्घटना से ग्रसित जो लोग हैं, अगर उनका इलाज हुआ है या उनका इलाज नहीं हुआ है, ये देखते हुए उनका जो टीकाकरण है वो किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से जो स्वास्थ्य सेवा है उसे अपना लक्ष्य निर्धारित करना चाहिए। इसके बाद में अगर हम बात करें सार्वजनिक स्वास्थ्य लक्ष्य की, तो सार्वजनिक स्वास्थ्य का जो लक्ष्य है वो होगा कोरोना वायरस संचरण की जो गति है उसे कम करना। मतलब कोविड नाइन्टीन जो बहुत ज़्यादा फैल रहा है उसे कम करना सार्वजनिक स्वास्थ्य लक्ष्य होना चाहिए। तो ये जो सार्वजनिक स्वास्थ्य लक्ष्य होगा, इससे क्या होगा कि जो सामुदायिक बोझ है, जो कम्युनिटी स्प्रेड हो रहा है, वो कम होगा। तो इस टीकाकरण अभियान के लिए सार्वजनिक स्वास्थ्य का जो लक्ष्य है वो इस प्रकार का होना चाहिए कि छह राज्यों को लक्षित किया जाना चाहिए जहां पर ये जो कोविड नाइन्टीन का संक्रमण है ये सबसे ज़्यादा हो रहा है। ये छह राज्य कौन से हैं? महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश और दिल्ली। इन्हें लक्षित किया जाना चाहिए टीकाकरण के लिए और इन राज्यों में युद्ध स्तर पर टीकाकरण किया जाना चाहिए। युद्ध स्तर पर टीकाकरण करने का मतलब है कि बहुत बड़े स्तर पर इन राज्यों में टीकाकरण किया जाना चाहिए और इसके अलावा ये जो टीकाकरण है इसके लिए सेना की मदद भी लेनी चाहिए। और इसके अलावा इन छह राज्यों में जब युद्ध स्तर पर वैक्सीन दी जाएगी तो उसके साथ में जो अन्य राज्य है वहां पर क्या किया जाना चाहिए कि जो बुजुर्ग और निःशक्तजन है उनको लक्षित स्वास्थ्य वर्धन टीकाकरण जो है उनका करना चाहिए। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो पूरी स्वास्थ्य सेवा है उसका एक लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सभी राज्यों में एकदम बहुत ज़्यादा टीकाकरण कर दिया जाए। पहले टीकाकरण वहाँ पर होना चाहिए जहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है और दूसरे राज्यों में सिर्फ उतना ही होना चाहिए जितना कि टारगेटेड आवश्यकता है। इसके बाद में यहाँ पर बात की गई है आर्थिक प्रभाव की। तो यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि महामारी का जो आर्थिक प्रभाव है उसे दूर करने के लिए नागरिक प्रशासन जो है उसे अपने स्वतंत्र लक्ष्य निर्धारित करने चाहिए। तो जो प्रशासन है, जो नागरिक प्रशासन है, उसे अपने लक्ष्य अलग से निर्धारित करने चाहिए। नागरिक प्रशासन के लक्ष्य निर्धारित करने का मतलब है कि जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो इस प्रकार की होनी चाहिए कि उसमें जो प्राथमिकता है वो विभिन्न अलग-अलग प्रणालियों के आधार पर दी जाए। जैसे प्राथमिकता इस प्रकार की होनी चाहिए कि शिक्षा, कानून और व्यवस्था, परिवहन, स्वच्छता और सामान्य प्रशासन की जो सभी रुकी हुई गतिविधि है उन्हें चरणवार रूप से और सुरक्षित पुनरुद्धार के लिए उन्हें धीरे-धीरे चालू किया जाना चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जो प्रासंगिक स्थान है वहाँ पर टीकाकरण के लिए व्यवस्थित लक्षित टीकाकरण की योजना बनाई जानी चाहिए और उसके लिए मंच तैयार किया जाना चाहिए। मतलब ये निर्धारित किया जाना चाहिए कि कौन सा वह क्षेत्र है जहाँ पर टीकाकरण पहले देने की आवश्यकता है। जैसे कि अगर हम आर्थिक पुनरुद्धार के बारे में बात करें कि इकोनॉमी को वापस अच्छा करने की ज़रूरत है, तो इकोनॉमी को वापस बेटर करने के लिए कौन-कौन से क्षेत्रों की आवश्यकता होगी, तो वो क्षेत्र होंगे औद्योगिक क्षेत्र और कृषि की गतिविधियां। तो ये जो औद्योगिक क्षेत्र और कृषि गतिविधियां हैं उनको खोलने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इन क्षेत्रों में जो मानव संलग्न है उनका टीकाकरण किया जाना चाहिए। इसके अलावा 24/7 टीकाकरण केंद्र जो काम कर रहे हैं उनके द्वारा इन मांग को पूरा करने का जो प्रयास है वो सही दिशा में किया जाना चाहिए। अभी जो है ये प्रयास किया जा रहा है, लेकिन हमें ये समझने की यहाँ पर ज़रूरत है कि ग्रामीण भारत में लोगों तक पहुँच के लिए अधिक अभिनव कदम जो है उन्हें उठाए जाने की आवश्यकता होगी ताकि ग्रामीण भारत जो है वहाँ तक टीके की पहुँच हो सके। अगर अमेरिका जैसे देशों की हम बात करें तो इन्होंने मोबाइल टीकाकरण केंद्रों का उपयोग जो है वो शुरू किया है और पूरी आबादी जो है इन देशों की उसको तेजी से कवर करने के लिए सुपरमार्केट में टीकाकरण केंद्र स्थापित किए हैं। लेकिन भारत में समान दृष्टिकोण विशेष रूप से मोबाइल टीकाकरण इकाइयाँ जो है वो तेजी से कई गांवों को कवर कर सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अभी भी सार्वजनिक स्वास्थ्य, स्वास्थ्य और प्रशासनिक क्षेत्र के लिए जो लक्ष्य हैं उनको परिभाषित करने और अपने संबंधित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए उचित रणनीति बनाने की जो योजना है उसमें देरी नहीं हुई है और अब हमें उस क्षेत्र में कार्य करना चाहिए। और यहाँ पर ये निर्धारित किया जाना चाहिए कि जो सार्वजनिक स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य है और जो प्रशासनिक क्षेत्र है, ये जो तीनों क्षेत्र हैं इनको अच्छी तरीके से समन्वित और सहज तरीके से कार्य करना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर बात की गई है शिक्षा की, तो ये बोला जा रहा है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यक्रम जो है वो सूचना, शिक्षा और संचार पर बहुत अधिक निर्भर है। ये जो स्वास्थ्य कार्यक्रम होगा इसके लिए ये सूचना, शिक्षा और संचार इन तीनों पर निर्भर है, क्योंकि लोगों को ये समझाने की आवश्यकता है कि ये जो टीकाकरण का कार्यक्रम है ये उनके स्वयं के लिए अच्छा है और ये पूरे राष्ट्र के लिए अच्छा है। तो अगर इसके बारे में लोगों को सूचना दी जाएगी, उन्हें शिक्षा प्रदान की जाएगी और उन्हें सारी जानकारी दी जाएगी तो वो स्वेच्छा से सहयोग करेंगे। इसके साथ ही यहाँ पर ये बोला गया है कि जो संशोधित रणनीति है उसकी योजना के साथ में व्यक्तिगत और समुदाय के लिए टीकाकरण के जो लाभ है उनके बारे में एक स्वास्थ्य शिक्षा होनी चाहिए ताकि जो लोग हैं वो स्वेच्छा से इसमें भाग ले सके और इसे आसानी से पूरा किया जा सकता है। ये जो स्वास्थ्य शिक्षा की हम बात कर रहे हैं इसके लिए जो कार्यक्रम की आवश्यकता है उसे आसानी से किया जा सकता है, क्योंकि हमारे पास में एक्सपीरियंस है, हमारे देश में विभिन्न उद्देश्यों के लिए जोरदार अभियान करने का एक्सपीरियंस है और हम उसमें पारंगत है। तो अगर भारत जो है वो इस मॉडल को स्थापित करने के लिए अपनी जो क्षमता है उसे प्रदर्शित करता है और दुनिया के सबसे बड़े टीकाकरण कार्यक्रम को पूर्णतया निष्पादित करता है, तो ये दुनिया का जो सभी देश हैं उनके लिए अनुकरण के योग्य होगा। भारत एक एग्जाम्पल सेट कर सकता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज आर्टिकल की तरफ जो कि पेज नंबर 12 पर प्रकाशित हुआ है और ये जीएस पेपर 3 के संबंध में महत्वपूर्ण है। तो ये आर्टिकल है retrospective law and client tax dispute. तो इसे 24 दिसंबर 2020 को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया गया है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। इसमें केवल ये बताया गया है कि भारत के साथ जो कर विवाद मामला है उसमें America, Britain, Netherland, Canada, France की जो कोर्ट है उनने न्यायाधिकरण के आदेश को बरकरार रखते हुए केयर्न जो कि एक कंपनी है उसके पक्ष में फैसला दिया है और इस आदेश में भारत से 1.4 अरब डॉलर केयर्न एनर्जी पीएलआई को लौटाने को कहा गया है। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर भारत के द्वारा ये रकम नहीं लौटाई जाती है तो ये जो ब्रिटिश कंपनी है इसके पास में उन देशों में भारत की कोई भी अगर जो संपत्ति है उसको जब्त करने का विकल्प है, जैसे कि बैंक खाता, सरकारी इकाइयों को भुगतान, विमान, जहाज, ये सभी शामिल है। तो इसके बारे में डिटेल में 24 दिसंबर को डिस्कस किया गया था, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। तो नेक्स्ट आर्टिकल पेज नंबर 11 पर प्रकाशित हुआ है, जो कि जीएस पेपर थ्री के साइंस एंड टेक्नोलॉजी अर्थात विज्ञान और प्रौद्योगिकी विषय के संबंध में महत्वपूर्ण है। Martian blueberries find a parallel on earth. तो यहाँ पर बात की गई है Martian ब्लूबेरीज की। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि Martian ब्लूबेरीज क्या है और ये जो लेटेस्ट फाइंडिंग है ये किसके संबंध में है। तो यहाँ बताया गया है कि 2004 में नासा का जो मार्स एक्सप्लोरेशन रोवर है अपॉर्चुनिटी, उसको मार्स पर अर्थात मंगल पर कई छोटे-छोटे गोले मिले थे जिन्हें अनौपचारिक रूप से मार्शल ब्लूबेरी नाम दिया गया। तो अगर आपसे प्रीलिम्स में पूछा जाता है कि मार्शल ब्लूबेरी क्या है, तो नासा का जो मार्स एक्सप्लोरेशन रोवर है अपॉर्चुनिटी, उसको मंगल ग्रह पर कुछ छोटे-छोटे गोले मिले थे जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। उन गोलों को कहा गया Martian ब्लूबेरी अनौपचारिक रूप से अनऑफिशियली। तो यहाँ पर एक प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न ये हो सकता है कि जो अपॉर्चुनिटी रोवर है वो किससे संबंधित है, तो वो मार्स एक्सप्लोरेशन अर्थात मंगलयान के एक्सप्लोरेशन से संबंधित है। और दूसरा हमने देखा कि Martian ब्लूबेरी क्या है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि ये जो अपॉर्चुनिटी रोवर है इसका जो स्पेक्ट्रोमीटर है इसने खनिज विज्ञान का अध्ययन किया और ये नोट किया कि ये जो Martian ब्लूबेरीज है वो हेमेटाइट नामक जो लौह अयस्क है उसके यौगिक से बने हुए हैं। तो ये पता करना कि ये हेमेटाइट से बने हुए हैं, इससे एक उत्तेजना पैदा हुई, इससे एक्साइटमेंट पैदा हुआ। क्यों? क्योंकि ये जो हेमेटाइट है अगर ये इसके गोले हैं तो हेमेटाइट की उपस्थिति से ये पता लगता है कि जो मंगल ग्रह है उस पर पानी मौजूद था। हेमेटाइट जो है उसे स्थिर रहने के लिए एक वातावरण की आवश्यकता होती है जिसमें ऑक्सीजन जो है उसकी उपस्थिति हो। और इसके अलावा पृथ्वी पर हमें जो अनुभव है उसके आधार पर यह अनुमान लगाया गया है कि पानी ने मंगल ग्रह पर ग्रे हेमेटाइट के निर्माण में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो यहाँ पर ये जो आर्टिकल आया है इसमें एक रीसेंट फाइंडिंग के बारे में बताया गया है। इसमें ये बताया गया है कि एक टीम ने गुजरात में जो जुरान फॉर्मेशन है वहां पर वो अध्ययन कर रही थी टीम, और उन्होंने ये पाया कि जुरान फॉर्मेशन जो कि 145 से 201 मिलियन वर्ष पुराना है, इस क्षेत्र में हेमेटाइट संगत पाए गए और इन हेमेटाइट संगतों की जब जांच की गई, भूरासायनिक विज्ञान और स्पेक्ट्रोस्कोपिक जांच की गई, तो उससे ये पता लगा कि मंगल ग्रह पर ये जो हेमेटाइट थे जिन्हें हम मार्शल ब्लूबेरी कह रहे हैं, वहां पर जो मार्शल ब्लूबेरी मिले हैं उसी के समान ही ये जो गुजरात का जुरान फॉर्मेशन क्षेत्र है यहाँ पर भी हेमेटाइट मिले हैं। ये देखा गया कि ये जो गुजरात का जुरान फॉर्मेशन का क्षेत्र है यहाँ पर जो हेमेटाइट पाए गए वो भी गोलाकार थे और इसमें जो खनिज था वो समान ही था। खनिज कौन सा था? खनिज था हेमेटाइट और गोइथाइट। तो समान ही खनिज जो है यहाँ पर पाए गए। तो यहाँ पर ये बोला गया कि मंगल ग्रह पर जो हेमेटाइट है वो न केवल पानी की उपस्थिति को दिखाते हैं बल्कि वो ये भी संकेत देते हैं कि जो मंगल ग्रह है वहाँ पर ऑक्सीजन के साथ में एक वातावरण हो सकता है, क्योंकि हेमेटाइट को स्थिर करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। तो इस तरीके से कई जो शोधकर्ता हैं उन्होंने ये दिखाया है कि गुजरात का जो कच्छ क्षेत्र है वहाँ पर एक संभावित Martian एनालॉग इलाके हैं, मतलब वहाँ पर इस प्रकार के क्षेत्र हैं जो कि मंगल के समान ही है। तो कच्छ का एक मातानुमत क्षेत्र है, वहाँ पर हाइड्रस सल्फेट की घटनाएँ देखी गई जो मंगल ग्रह की सर्फिकल जो प्रतिक्रियाएँ हैं उनसे मिलती जुलती है। इसके अलावा यहाँ पर यह तर्क दिया गया है कि मंगल ग्रह पर जिस प्रकार से वातावरण का परिवर्तन देखा गया, गीले से अर्धशुष्क से शुष्क और फिर शुष्क वातावरण, वो एक प्रकार से जो कच्छ का इतिहास है उसे भी बताता है। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि कच्छ के ऐसे कई दूसरे इलाके हो सकते हैं जो की जो सतह है वो भूगर्भिक इतिहास को निकट सतह प्रतिक्रियाओं में साझा करती है और जो प्राचीन मंगल जो है उसे दिखा सकती है। तो यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि कच्छ का ये जो जुरान फॉर्मेशन है वो एक प्रकार से एक और डेटा का प्रतिनिधित्व करता है, जिससे हम ये बोल सकते हैं कि आगे का जो एनालॉग अध्ययन है उसमें कच्छ क्षेत्र का उपयोग किया जा सकता है मंगल की जो सतह है उसका अध्ययन करने के लिए। तो ये एक काफ़ी ही इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है। इसके बाद में अब हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, जो कि पेज नंबर चौदह पर प्रकाशित हुई है और ये जीएस पेपर फोर के एथिक्स विषय के संबंध में महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर न्यूज़ आई है two Olympic probable failed dope test. तो यहाँ पर यह बताया गया है कि दो एथलीट हैं ओलंपिक के जिन्होंने पिछले महीने पटियाला में डोपिंग का एक टेस्ट हुआ था और ये उस डोपिंग के टेस्ट में असफल रहे हैं और नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी जो है उनके महानिदेशक ने इस बात का खुलासा किया है। तो हम यहाँ पर डोपिंग के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम ये देखें कि डोपिंग क्या है, तो जो खिलाड़ी होते हैं वो अपने करियर के दौरान बेहतरीन प्रदर्शन करने पर ही मशहूर होते हैं और उसके साथ में ही अगर खिलाड़ियों के द्वारा अच्छा प्रदर्शन किया जाता है तो ही लोग उन्हें चाहते हैं और तो ही उन्हें करियर में अच्छी छलांग मिलती है। तो इस प्रकार से अच्छा करियर प्राप्त करने के लिए जो खिलाड़ियों के द्वारा कई बार शॉर्टकट यूज़ किया जाता है वो होता है डोपिंग। डोपिंग जो है वो न केवल भारत की समस्या है बल्कि ये पूरी दुनिया में देखा जाता है। तो डोपिंग का मतलब ये है कि खिलाड़ियों के द्वारा उन पदार्थों का सेवन करना जो कि उनकी जो शारीरिक क्षमता है उसको बढ़ाने में मदद करे, इससे वो अपनी क्षमता से ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन करते हैं। डोपिंग के अंतर्गत क्या होता है कि पाँच प्रकार के जो ड्रग्स हैं उन्हें प्रतिबंधित किया गया है। पाँच प्रकार के ऐसे ड्रग्स हैं जिन्हें लेना प्रतिबंधित है इन खिलाड़ियों के द्वारा। इनसे सबसे सामान्य जो है वो स्टिमुलेट और हार्मोन होते हैं। स्टिमुलेट्स और हार्मोन्स लेना जो है वो खिलाड़ियों के लिए प्रतिबंधित है। इनका सेवन करने से क्या होता है कि व्यक्ति के शरीर में कई दुष्प्रभाव भी होते हैं, इसलिए इन्हें खेल शासी जो निकाय होते हैं इनके द्वारा प्रतिबंधित किया गया है।
यूके डोपिंग एजेंसी जो है उसके मुताबिक इन पदार्थों को तब प्रतिबंधित किया जाता है जब ये तीन प्रमुख मापदंडों में से दो में शामिल हो। मतलब ये मापदंड क्या है कि इस प्रकार के ड्रग्स लेने से अगर खिलाड़ी का प्रदर्शन बढ़ता है, इससे अगर खिलाड़ी का स्वास्थ्य बिगड़ने का खतरा रहता है या फिर खेल की गरिमा का अगर ये उल्लंघन करता है तो इन ड्रग्स को प्रतिबंधित किया जाता है। अब अगर हम डोपिंग टेस्ट के बारे में बात करें, हमने ये देखा कि डोप टेस्ट में फेल हो गए दो ओलंपिक प्रोबेबल, तो अगर हम डोप टेस्ट के बारे में बात करें तो ताकत को बढ़ाने वाली जो दवाएँ हैं उनके इस्तेमाल की जाँच करने के लिए ये जो डोप टेस्ट है ये किया जाता है। किसी भी खिलाड़ी का किसी भी समय डोप टेस्ट किया जा सकता है और ये नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी अर्थात NADA, national anti doping agency और इसके अलावा वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी अर्थात वाडा जो है ये दोनों की ओर से किया जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो डोपिंग टेस्ट है ये नाडा या फिर वाडा की तरफ से किया जाता है। जांच का जो पहला चरण है उसे ए कहते हैं और दूसरे चरण को बी कहते हैं। अगर ए में खिलाड़ी पॉजिटिव पाया जाता है तो उस खिलाड़ी को प्रतिबंधित कर दिया जाता है। अगर खिलाड़ी चाहे तो एंटी डंपिंग पैनल से टेस्ट बी कराने की अपील कर सकता है। यदि बी टेस्ट सैंपल भी पॉजिटिव पाया जाता है तो खिलाड़ी पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। तो इस जांच में खिलाड़ियों का जो यूरिन होता है उसको वाडा और नाडा की लैब में टेस्ट किया जाता है और नाडा की जो लैब है, अगर हम उसके बारे में बात करें तो नाडा की जो लैब है वो है दिल्ली में और वहीं पे वाडा जो है उसकी लैब विश्व के कई अनेक देशों में है। अगर हम यहाँ पर प्रतिबंधित दवाओं के बारे में बात करें कि कौन-कौन सी जो दवाएँ हैं वो प्रतिबंधित है, तो खिलाड़ियों के द्वारा सबसे सामान्य रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला जो पदार्थ है वो है एंड्रोजेनिक एजेंट्स जैसे कि एनाबॉलिक स्टेरॉइड। इसके सेवन से क्या होता है कि खिलाड़ियों के खेलने की जो क्षमता है वो बढ़ती है और वो अपनी चोट से जल्दी उबर पाता है और जल्दी ही अपने शरीर को सुडौल बना लेता है। लेकिन इसके कारण क्या होता है कि किडनी की क्षति होने की आशंका बढ़ जाती है। साथ ही जो खिलाड़ी है वो आक्रामक हो जाता है। इसके अलावा इसके कुछ अन्य दुष्प्रभाव भी होते हैं। इसके अलावा स्टिमुलेट्स जो होता है उनका सेवन करने से खिलाड़ी जो है वो ज़्यादा चौकन्ना हो जाता है और उनकी जो दिल की धड़कनें हैं और खून का जो बहाव है वो तेज होने से उनकी जो थकान है वो कम हो जाती है। ये एक बहुत ही खतरनाक ड्रग है जिसके सेवन से एथलीट को दिल का दौरा भी पड़ सकता है। इसके अलावा जो तीसरा प्रतिबंधित ड्रग है वो है डायूरेटिक्स और मास्किंग एजेंट। ये जो ड्रग है इसका इस्तेमाल खिलाड़ी शरीर से तरल पदार्थ को कम करने के लिए करते हैं ताकि पहले इस्तेमाल किए गए ड्रग के इस्तेमाल को छुपाया जा सके। मतलब ये इसलिए किया जा सक जाता है ताकि ये जो ड्रग्स खिलाड़ियों के द्वारा उपयोग किए जाते हैं इसके इस्तेमाल को छुपाया जा सके और इस ड्रग का इस्तेमाल जो है वो खिलाड़ी बॉक्सिंग और घुड़सवारी में करते हैं और ये ड्रग स्वास्थ्य के लिए काफी नुकसानदायक होता है। इसके अलावा नारकोटिक एनाल्जेसिक्स और कैनबिनोइड्स, इसका इस्तेमाल खिलाड़ियों के द्वारा थकान और चोट से होने वाला जो दर्द है उससे निजात पाने में किया जाता है, लेकिन इसके इस्तेमाल से जो चोट है वो और खतरनाक भी हो सकती है। यह भी एक नशे की लत के जैसा है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि मॉर्फिन और ऑक्सीडोकोन जैसे जो पदार्थ है उन पर प्रतिबंध है, लेकिन ऑपिएट डेराइक पेन किलर जो है उसका इस्तेमाल की अनुमति है, मतलब इस पेन किलर का जो इस्तेमाल है वो खिलाड़ी के द्वारा किया जा सकता है। इसके साथ ही पेप्टाइड हार्मोन में कुछ पदार्थ हैं जैसे कि ईपीओ, ये प्रमुख रूप से खिलाड़ी की जो शारीरिक मजबूती है और रक्त कोशिका हैं उनकी संख्या को बढ़ाता है, जिससे खिलाड़ी को ऊर्जा मिलती है, ये भी प्रतिबंधित है। और इसके अलावा बेटा ब्लॉक्स होते हैं, इनका इस्तेमाल भी आजकल एथलीट जो है वो ड्रग के रूप में कर रहे हैं और ये एक प्रतिबंधित ड्रग है। इस दवाई का इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशर और दिल का दौरा रोकने के लिए किया जाता है और ये दवाई तीरंदाजी और शूटिंग में बैन है। तो इस तरीके से हमने जो डोपिंग है उसके बारे में डिस्कस किया। अब यहाँ पर आपका एक होमवर्क है कि आपको नाडा और वाडा अर्थात नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी और वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी जो है इसके बारे में पढ़ना है। अब हम चलते हैं प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन अर्थात प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित अभ्यास प्रश्न की तरफ। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इनका जो आंसर है वो आपको कल के डिस्कशन में बताया जाएगा। तो आज के क्वेश्चन की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक समुद्र की लवणता को प्रभावित करता है? वाष्पीकरण, वायु, महासागरीय धाराएं या फिर वर्षाएं। ये चार ऑप्शन है, इसमें से आपको आंसर चूज करना है। अगला क्वेश्चन है, लाल मृदा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, इसकी उत्पत्ति उच्च तापमान और अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में होती है। दूसरा है कि इस मृदा में लाल रंग का विकास क्रिस्टलीय और रूपांतरित चट्टानों में लोहे के व्यापक प्रसार के कारण होता है। चार ऑप्शन है, केवल एक, केवल दो, दोनों या फिर कोई नहीं। इनमें से आपको ऑप्शन चूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत ऋतु में भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जलवायु घटनाएं देखी जा सकती है? पहला स्टेटमेंट है, शीत ऋतु के दौरान हिमालय के उत्तर में स्थित क्षेत्र में एक उच्च दबाव का केंद्र विकसित होता है। दूसरा स्टेटमेंट है, मध्य एशिया के ऊपर उच्च दबाव केंद्र से बहने वाली सतही हवाएं शुष्क महाद्वीपीय वायु राशि के रूप में भारत पहुंचती है। तीसरा स्टेटमेंट है, प्रायद्वीप के दक्षिणी भाग में एक पूर्वी जेट धारा बहती है। इन चारों ऑप्शन में से आपको आंसर चूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डंकन जल संधि, डंकन पैसेज जो है वो निम्नलिखित में से किसके मध्य अवस्थित है? उत्तर और मध्य अंडमान, मध्य और दक्षिण अंडमान, दक्षिण और लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला, पी तरंगे तीव्र होती है और सतह पर सबसे पहले पहुंचती है। दूसरा, पी तरंगे गैसीय, तरल और ठोस पदार्थों के माध्यम से यात्रा कर सकती है, लेकिन एस तरंगे केवल ठोस और तरल पदार्थों के माध्यम से यात्रा करती है। इन चार ऑप्शन में से आपको चूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें चार स्टेटमेंट दिए गए हैं और आपको ये बताना है कि ये किसके लिए सर्वश्रेष्ठ वर्णन है। ये जो चार स्टेटमेंट है ये इन चारों ऑप्शन में से किसका सर्वश्रेष्ठ वर्णन है। पहला, वे मैग्मा कक्षों का शीतल भाग है। वो मैग्मा का एक बड़ा पिंड है जो कि बड़े गुंबदों के रूप में पपड़ी के सांचों की गहराई में ठंडा होता है। तीसरा है कि वे सतह पर केवल तब दिखाई देते हैं जब अनाच्छादन प्रक्रिया ऊपर स्थित सामग्री का उन्मूलन कर देती है और चौथा है कि ये ग्रेनाइट से निर्मित होते हैं। तो इनमें से एक ऑप्शन आपको चूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लूनी नदी के बारे में। लूनी नदी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये राजस्थान की सबसे बड़ी नदी प्रणाली है और इसका उद्गम अरावली श्रेणी की पुष्कर घाटी में होता है। दूसरा है कि ये संपूर्ण नदी प्रणाली जो है ये अल्पकालिक है, केवल एक, केवल दो, दोनों या फिर कोई नहीं। अब हम चलते हैं मुख्य परीक्षा से संबंधित प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पर आपको दो मुख्य परीक्षा से संबंधित प्रश्न दिए जाएंगे और उनसे संबंधित जो फ्रेमवर्क है वो डिस्कस किया जाएगा, जिससे आपको आंसर लिखने में हेल्प हो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि प्रासंगिक उदाहरणों के साथ में खेल में डोपिंग से जुड़े जो नैतिक मुद्दे हैं उन पर चर्चा कीजिए। तो डोपिंग के बारे में हमने चर्चा करी, यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछा गया है डोपिंग से जुड़े हुए नैतिक मुद्दों को लेकर। तो सबसे पहले यहाँ पर जो वर्ड है वो आपको देखना है कि यहाँ पर है चर्चा करें, मतलब आपको विस्तार से डोपिंग से जुड़े हुए जो विभिन्न नैतिक मुद्दे हैं उनके बारे में बताना है, विस्तार से जानकारी देनी है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे कि परिचय में ये बताएंगे कि डोपिंग क्या है। इसके बाद में मुख्य भाग जो होगा वहां पर आप डोपिंग से जुड़े हुए जो नैतिक मुद्दे हैं उनके बारे में बात करेंगे। डोपिंग से जुड़े हुए नैतिक मुद्दे क्या हो सकते हैं, जैसे कि न्याय संबंधी मुद्दा। न्याय संबंधी मुद्दा क्या होता है कि जो लोग डोपिंग करते हैं वो एक तरीके से अच्छा प्रदर्शन कर पाते हैं और जो डोपिंग नहीं करते हैं वो सही प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं या फिर उनकी तुलना में कम प्रदर्शन कर पाते हैं। तो एक तरीके से ये न्याय संगत नहीं है। दूसरा है कि इससे राष्ट्र की छवि खराब होती है। अगर किसी अंतर्राष्ट्रीय खेल में पता लगता है कि किसी राष्ट्र के खिलाड़ी के द्वारा डोपिंग की गई है तो उससे उस राष्ट्र की छवि खराब होती है। इसके अलावा लोगों की जो भावना है उस पर प्रभाव पड़ता है। आपको पता होगा कि जो कई देश हैं वहां पर जो स्पोर्ट्स होते हैं वो केवल स्पोर्ट्स नहीं होते हैं, वो लोगों की भावनाओं के साथ में जुड़े हुए होते हैं। तो इस तरीके से अगर डोपिंग से रिलेटेड न्यूज़ आती है तो इससे जो लोगों की भावना है खिलाड़ियों को लेकर वो प्रभावित होती है। तो इसके बारे में आप विस्तार से लिख सकते हैं और इनसे रिलेटेड कुछ जो एग्जाम्पल है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद में आपको निष्कर्ष में लिखना है, तो निष्कर्ष में आपको ये बताना है कि जो स्पोर्ट्स हैं वो एक खेल से बहुत ज़्यादा है और इससे सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक मूल्य जो है वो स्पोर्ट्स के साथ में जुड़े हुए हैं। तो खेल की जो भावना है उसको संरक्षित करने की आवश्यकता है और इसके लिए नैतिक अभ्यास और निष्पक्ष खेल के जो मानक है उन्हें बनाए रखने के लिए सभी को प्रतिबद्धता की आवश्यकता होगी। और इसके साथ में आप निष्कर्ष में ये बोल सकते हैं कि डोपिंग के संबंध में संगत और जवाबदेह निर्णय लेने की आवश्यकता है और उन प्रतियोगियों को बैन करने की आवश्यकता होती है जो कि डोपिंग उल्लंघन के दोषी पाए जाते हैं। यहाँ पर इसके साथ आप ये भी बता सकते हैं कि डोपिंग की जो घटनाएं हैं वो बढ़ रही है और डोपिंग की घटनाओं में विविधता आ रही है। ये देख रहे हैं कि डोपिंग के करने के तरीके भी बढ़ रहे हैं और डोपिंग के जो जांच करने के तरीके हैं उसके लिए भी नए-नए आविष्कार किए जा रहे हैं। तो इन सब के बारे में आप इस क्वेश्चन में लिख सकते हैं। इसके बाद में अगला प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित प्रश्न है कि जैसा कि वर्तमान में महामारी में कोविड नाइन्टीन संक्रमित लोगों की जो संख्या है उसमें वृद्धि जारी है, तो टीकाकरण दर बढ़ाने और वायरस संचरण को रोकने के लिए सिद्ध हस्तक्षेप क्या है, इस प्रश्न का आपको 250 शब्दों में उत्तर देखना है। तो इसके बारे में हमने आज डिटेल में डिस्कस किया। तो सबसे पहले जो परिचय है, जो इंट्रोडक्शन है, उसमें आपको ये बताना है कि किस तरीके से कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर संक्रमण जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हुई है। तो इसमें आपको बता सकते हैं आप कि छह राज्य हैं जिसमें संक्रमण बढ़ रहा है और किस प्रकार से सरकार के द्वारा टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है, किस प्रकार से आपातकालीन उपयोग की मंजूरी दी गई है और टीकाकरण का प्रसार किया जा रहा है। इसके बाद में मुख्य भाग में आप ये बता सकते हैं कि किस प्रकार से गोल सेट करने की आवश्यकता है। जैसे हमने डिस्कस किया था कि स्वास्थ्य सेवा को अपना अलग लक्ष्य निर्धारित करना चाहिए, प्रशासनिक कार्य जो है उनके द्वारा अलग लक्ष्य निर्धारित करना चाहिए, जो आर्थिक प्रशासन संबंधी कार्य है वो किया जाना चाहिए, शिक्षा की ज़रूरत है, प्रसार की ज़रूरत है, तो इनके संबंध में आप यहाँ पर डिटेल में लिख सकते हैं जो हमने आज पूरा डिस्कस किया। इसके बाद में निष्कर्ष में आपको ये बताना होगा कि विभिन्न उद्देश्य के लिए जो जोरदार अभियान है उसमें भारत काफ़ी पारंगत है, हमको एक्सपीरियंस है इस प्रकार के बड़े-बड़े कार्यक्रम चलाने का, और भारत के द्वारा अगर इस तरीके का मॉडल प्रदर्शित किया जाता है तो पूरी दुनिया जो है वो उसका अनुसरण करेगी। तो इस तरीके से आप मेंस का ये जो आंसर है ये लिख सकते हैं आप। तो ये जो मुख्य परीक्षा का क्वेश्चन दिए गए हैं आपको, इनका उत्तर लिखने की कोशिश आप ज़रूर कीजिएगा। आई होप आपको ये डिस्कशन पसंद आया हो और हम इसी तरीके से द हिंदू का जो डिस्कशन है वो रोज आपके सामने लेकर आएंगे ताकि आपको एग्जाम की जो प्रिपरेशन है उसमें आपको ये हेल्प कर सके। Thank you so much. Please like, share and subscribe to our channel.